एक नहीं करना चाहिए।
देखिए, सदन में बहुत कुछ होता है।
हाँ।
आपने देखा सदन में क्या क्या नहीं हुआ है। इससे बस एक जो मनसा मैंने कहा वही मनसा है कि इस सरकार को यहाँ से उखाड़ के फेंकना है, जड़ से उखाड़ के फेंकना है। कुछ अनाउंसमेंट जैसे ममता बनर्जी ने की है उसमें मामले में, लेकिन ये ऑफिशियली अनाउंसमेंट तो नहीं है।
अच्छा, आपको लगता है कि चुनाव तक आप लोग एकजुट रहिएगा, चुनाव के बाद भी एकजुट इंडिया गठबंधन की बड़ी बैठक और उस बैठक में चर्चित नाम यानी कि मल्लिकार्जुन खड़गे।
ऑफ कोर्स, क्यों नहीं?
मल्लिकार्जुन खड़गे को पीएम उम्मीदवार जो है वो मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बोला कि पीएम उम्मीदवार अगर कोई होंगे तो मल्लिकार्जुन खड़गे होंगे। वहां पर दो लोग सबसे ज्यादा दुखी हुए, ये बात मीडिया में चली। सबसे बड़ी बात है कि नीतीश कुमार और लालू यादव उठकर वहां से निकल गए, यानी कि प्रेस कॉन्फ्रेंस को अटेंड नहीं किया। ऐसा पहले भी हुआ है। इस चीज़ पे हम बातचीत करेंगे। कांग्रेस से विधायक यानी कि किशनगंज से विधायक हैं इजराउल हुसैन जी हमारे साथ हैं और इनसे बातचीत करेंगे आखिर क्या कारण है कि इंडिया अलायंस में एकजुटता नहीं हो पा रही है। ये बात लोग बाहर कह रहा है कि नीतीश कुमार बार बार उठ के चले आ रहे हैं, राहुल गांधी को पीएम उम्मीदवार लोग मान रहा था, लेकिन मल्लिकार्जुन खड़गे को क्यों माना पीएम उम्मीदवार, क्या कारण है? क्या कारण है सर मल्लिकार्जुन खड़गे को पीएम उम्मीदवार आप लोग बता रहे हैं?
आपने एक बात कही कि फलाना ने उठ के वहाँ से चले आया, लेकिन अफसोस इस बात पे है कि हो सकता है मीटिंग के बाद बहुत लोगों के ऐसा काम रहता है, बहुत सारे इमरजेंसी काम होते हैं, हो सकते हैं, आ सकते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन अलायंस में आपने कहा कि भाई कुछ मतभेद ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म।
कुछ अनाउंसमेंट जैसे ममता बनर्जी ने की है उसमें मामले में, लेकिन ये ऑफिशियली अनाउंसमेंट तो नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब आगे क्या होने वाला है तो भाई
लेकिन वो लोग चाहते हैं कि मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम हम्म।
दे अपने भाई अपना अपना ओपिनियन रख सकते हैं, लेकिन पार्टी शीर्ष जो इंडिया गठबंधन के शीर्ष नेतृत्व है वो डिसाइड करेगा भाई प्रधानमंत्री के कैंडिडेट कौन हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
अब रही बात आपने कहा कि लालू प्रसाद जी वहाँ उठ गए, मुख्यमंत्री जी, ऐसी ऐसी कोई बात नहीं है। हम नीतीश कुमार नीतीश कुमार जी उठ गए वहाँ से, ऐसी कोई बात नहीं हो सकता कोई कोई काम होगा उनका, शामिल नहीं हो सकता, कुछ इमरजेंसी वर्क होगा उनका इसी वजह से, लेकिन आपसी कोई मतभेद ऐसा कुछ नहीं है।
प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल नहीं हुए, हम्म। हम्म।
देखिए, जितनी भी पार्टियां बनी है अलायंस में, सबका यही मंशा है कि भाजपा सरकार जो हमारे देश को बर्बाद करने जा रही है, उसको बचाने के लिए, देश को बचाने के लिए, संविधान को बचाने के लिए हमको एकजुट होना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
एकजुट, जब तक एकजुट नहीं होंगे हम लोग इस सरकार को यहाँ से नहीं हटा सकते।
अच्छा, आपको लगता है कि चुनाव तक आप लोग एकजुट रहिएगा, चुनाव के बाद भी एकजुट रहेंगे?
ऑफ कोर्स, क्यों नहीं, Why not, बिल्कुल रहेंगे।
हाँ।
अब 2024 से नहीं 2025 भी रहेंगे इंशाल्लाह।
हाँ।
हम लोग गठबंधन रहेंगे, क्योंकि मनसा हम लोग को जो है ना, बस एक जो मनसा मैंने कहा वही मनसा है कि इस सरकार को यहाँ से उखाड़ के फेंकना है, जड़ से उखाड़ के फेंकना है हम लोगों को।
हाँ। हाँ। हम्म। भाजपा के कुछ नेता कह रहे हैं कि राहुल गांधी पप्पू हैं, ठीक है, क्योंकि सदन के बाहर यानी पार्लियामेंट के बाहर जिस तरीके से देश के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी का जो मिमिक्री किया गया और राहुल गांधी स्वयं उसका वीडियो बना रहे थे, तो भाजपा पूछ रही है कि कहाँ गया आपका लोकतंत्र, कहाँ गया आपका स्वाभिमान?
जहाँ लोकतंत्र की बात हो तो आप देखना होगा आदरणीय प्रधानमंत्री जी कैसे एक्टिविटी किया, पता है?
हाँ।
आपने देखा होगा Facebook किसी देखा होगा उन्होंने हाथ को देख के जिससे डांस कर रहे हैं उस टाइप का दे रहे हैं वो, तो उनका भी तो अपना कुछ ही है ना।
हम्म। हम्म।
आदरणीय राहुल गांधी जी ने वीडियोग्राफी की है, लेकिन बोला कोई और है, तो ज़ाहिर सी बात ऐसी बातें नहीं करना चाहिए, ऐसी बातें को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए सदन में खास करके।
हम्म। तो कांग्रेस के ही नेता है ना। हाँ। हम्म।
लेकिन वीडियोग्राफी आदरणीय राहुल गांधी की है तो उन्होंने वीडियोग्राफी की उन्होंने।
उन्होंने मना भी नहीं करा कि आप ये कार, ये आप ये कर रहे हैं वो जो गलत है, ये नहीं करना चाहिए आपको।
देखिए सदन में बहुत कुछ होता है, आपने देखा सदन में क्या क्या नहीं हुआ है।
हाँ।
इससे पहले आप उठा के देखिएगा कितने अच्छे अच्छे लोग वहाँ पर जो सांसद लोग कितने बयान दिए हैं, उसके बारे में क्यों नहीं कर रहे हैं आप?
हाँ। हम्म। हम्म।
ये थोड़ी इस बात इस बात को लेकर अब बतंगड़ बनाया जा रहा है, कुछ नहीं, लोगों को बरगलाने की कोशिश हो रही है, इस बिल्कुल गलत बात है, अच्छी बात नहीं है।
हम्म। हम्म। लेकिन लोग जो है सड़कों पे वो पूछ रहे कि जिस मतलब पार्टी को हम नेतृत्व देंगे, यानी कि अगर मान लीजिए मोदी जी हारते हैं तो राहुल जी को अगर नेतृत्व जाएगा, कांग्रेस को अगर नेतृत्व जाएगा, तो वो दिखना भी चाहिए ना सक्षम है हम देश चलाने के लिए, और उस चीज़ का लोकतंत्र को लेके थोड़ा एक
क्या लग रहा है कि क्या राहुल जी इस सक्षम नहीं है?
लोग कह रहा, हम तो बिल्कुल कुछ नहीं कह रहे।
लोग नहीं, आप जनता, आप आप ये मीडिया वाले ऐसा कर रहे हैं, ऐसे बात बंद बंद किया कीजिए।
हाँ। हम्म।
जनता क्या कर रही है वो देखिए आप उसको, जनता जो कर रही है, जो फैसला कर रही है वो बिल्कुल सही कर रही है।
हम्म। जनता गुस्सा है, कह रही है कि मिमिक्री क्यों किया गया जगदीप धनखड़ जी का।
अरे आप क्यों भैया उस मामले में आपने खुद नहीं देखा, आप जनता तो खुद ही बोले आदरणीय राहुल राहुल क्या बोलते आदरणीय प्रधानमंत्री को पनौती बोला, पब्लिक ने कहा, राहुल गांधी तो नहीं बोला।
हाँ। हाँ।
उन्हीं की बात को उन्होंने दोबारा उसको रिवाइज किया कि भाई आप ऐसा बोल रहे हैं, उन्हीं मामला को आप लोग इतना हाईलाइट करवा दिए पनौती के मामला को देख पब्लिकली।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह की बातें ना किया करें, बेहतर होगा।
तो जनता तो पनौती मोदी को भी बोली जब आ, फाइनल मैच हारा इंडिया ऑस्ट्रेलिया से आ, अहमदाबाद में, लेकिन हाँ ठीक है जनता ने इस्तेमाल किया, लेकिन सदन में इस तरीके का करना, आप एक कांग्रेस विधायक, आप भी सदन के मेंबर हैं बिहार विधानसभा के, ये क्या उचित है, सही है?
हम्म, हम्म। बिल्कुल जनता ने जनता ने इस्तेमाल किया पनौती का
चाहे वो कांग्रेस नेता करे चाहे राहुल गांधी कोई करे।
नहीं, उन्होंने राहुल गांधी ऐसी बात तो नहीं की, उन्होंने वीडियोग्राफी की, उन्होंने वीडियोग्राफी की, जो इस्तेमाल किया उनके बारे में बोले, ऐसी बात नहीं होनी चाहिए, किसी का नकल मिमिक्री अच्छी बात नहीं है, नहीं होनी चाहिए।
उन्होंने मना भी नहीं करा। हाँ। हाँ, ये गलत है। मिमिक्री नहीं। हाँ।
वो एक सदन एक सम्मानजनक जगह है, वो तो मंदिर है भाई, न्याय के मंदिर है वहाँ पे, या फिर कहा जाए संविधान के मंदिर है वहाँ पे, वहाँ पर ऐसी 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 हाँ, उसके अलावा कि बस सम्मानजनक नहीं, हाँ, तो ऐसी बात नहीं होनी चाहिए।
हम्म। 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 और देश के उपराष्ट्रपति भी हैं वो, वो किसी पार्टी के नहीं होते हैं। हाँ।
अगर उन्हें उन्होंने किया है तो हमारे हिसाब से तो अच्छी बात नहीं है।
अच्छी बात नहीं है।
नहीं
तो चलिए बड़ी बात है, कांग्रेस से विधायक है किशनगंज से, इनका साफ साफ तौर पे कहना है कि आप सदन के बाहर अगर इस तरीके से मिमिक्री कर रहे हैं तो ये बिल्कुल अच्छी बात नहीं है, आप गलत किए हैं, इस चीज़ को में सुधार होनी चाहिए फिलहाल। और कह रहे कि राहुल गांधी के पास नेतृत्व करने की जो क्षमता है वो पूर्ण रूप से है।
बिल्कुल।
फिलहाल आपका क्या कुछ कहना है इस वीडियो पे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। आप देखते थे Sach talks.